नमस्कार आप देख रहे हैं एबीपी नाइन में जिला बरेली के थाना पित्री चैनपुर के अंतरगा ताने वाली किराम पंचायत उल्ला जागी की गौटिया किसलपूर चोराहे पर चोरों ने आटो सर्विस सेंटर पर किया हासाथ क्राप सुचना के अंसार कलराग चोरों ने स्री गोगाजी आटो सर्विस सेंटर पर दुकान की दीवार को काट कर लगवग 95,000 रुपए का सामान चोरी कर लिया स्री गोगाजी आटो सर्विस सेंटर के मालिक भूपराम ने बताया कि सुबह मकान मालिक ने जब उन्हें सूचना दी तो उन्हों ने दुकान पर आकर देखा जिसमें गाडियों के महंगे पार्स वगएरा चोर चुरा कर ले गए जिनकी कीमत लगवग 95,000 थी इस सम्मन में उन्होंने थाना बित्री पुलिस को अफ़गत कराया जिस पर पुलिस द्वारा मौका मुआयना किया गया दुकान मालिक ने पुलिस को तहरीव देने की बात पही है आज चरी की बात तो ये है कि किसनपूर चौराहा बित्री चैनपूर थाने से मात्र दो किलूमेटर की दूरी परिस्तित है जहां पर राधवर पुलिस पिकेट गूंती रहती है फिर भी चोरों ने दुसाज पूंड बारदात को अंजाम दे दिया अब देखना ये है कि फुलिस द्वारा उक्त मामले में क्या कारवाई की जाती है संबाद दाता पिम्लेश शर्मा की खास रिपोर्ट क्या नाम है आपका? बुपराम क्या मामला है ये? ये रात दुकान गटी है मेरी किस नाम से है दुकान? स्रीगोगा जी आटो सर्विस सेंटर कितना लुक्साल हो गया लगवाद? लगवाद ऐसे 95 एक क्या स्पास क्या क्या चला गया? ये जो मीटर बगएर होते हैं अपाचे के अलॉफ्त रहे हैं किसी पर कोई सक है? ये ऐसे किस पर किसी पर सक है और दूसरी बात ये जो कॉएंड हुआ है इसका अगर मुझाबना मिल या तो बढ़िया बात है ये पहली बार हुआ है या? पहली बार हुआ है दुकान किस समय बंद कर देते हैं? दुकान करें वाट नो बज़े तक करते हैं बंद सामकों रात की अटना है सुबह किस समय आये थे तब पता चलाई ये को मिल लागा सुबह जे हमाए मखान माले गाए वो दाप माज रहे थे उपर से तब उनने देखा तो उनने पॉल करी थे